श्री गणेशाय नमः। आज हम बात करेंगे इस उपाय के बारे में, जिस उपाय को करने से आपके घर में बरसेगा धन ही धन। यहाँ उपाय करने से आपके घर में सुख शांति भी आएगी। तो जल ही जीवन है, तो जल यानी कि पानी से करे विशेष उपाय। पानी के उपाय से आपके घर में सुख शांति और धन आएगा। तो यहाँ वीडियो पूरी देखें और यहाँ विशेष उपाय जरूर करें। तो जल से ही मनुष्य से लेकर प्रकृति चल रही है, जीव जंतु पेड़ पौधे, जल से ही समस्त देवी देवताओं की पूजा संपन्न होती है। बिना जल के कोई भी देवी देवता की पूजा संपन्न नहीं होती। जल के देवता वरुण देवता है। जल में समस्त देवी देवता निवास करते हैं। क्षीर सागर में श्री भगवान विष्णु निवास करते हैं। जहाँ भगवान श्री नारायण विराजमान होते हैं, वहीं समस्त देवी देवता भी विराजमान हो जाते हैं। तो आप समझ सकते हो जल से ही समस्त प्रकृति चल रही है। तो जल कितना महत्व है हमारे लिए। तो आज मैं आपको ऐसा उपाय बताऊंगा जिस उपाय को करने से आपको बहुत अच्छा लाभ प्राप्त होगा। तो जल से करें यहाँ विशेष उपाय। आपने क्या करना है, जल से भाग्य मजबूत होता है। तो आपने जल पिलाना है मनुष्यों को। आपने जैसे कैंप लगता है ऐसे ही आपने जल वितरण करना है। तो आप किसी दिन भी अच्छे बार में, सभी बार शुभ होते हैं और आप किसी भी बार के दिन यहाँ जल वितरण कर सकते हो। जैसे कि अगर आपके पास धन और अच्छा उपलब्ध है तो आप आजकल दुकानों में, मार्केट में अमरूद हो गया या किसी फल का रस मिलता है, आप मिलाकर वितरण कर सकते हो, यानी पिला सकते हो। रोबजा भी आता है जो लाल कलर का आता है, अगर आप उनको भी पिला के उसको भी मिलाकर पिलाते हो तो उससे सूर्य मंगल ग्रह मजबूत होते हैं, क्योंकि वो लाल रंग का होता है। आप शुक्रवार के दिन या किसी दिन भी आप नींबू पानी पिलाते हो तो उससे शुक्र ग्रह मजबूत होते हैं। अगर शुक्र ग्रह मजबूत होते हैं जन्म कुंडली में तो आपके घर में सुख शांति धन गाड़ी बंगला सब कुछ आता है। और जल दान बहुत अच्छा माना जाता है। तो सादा पानी भी आप पिला सकते हो अगर आपके पास उपलब्ध नहीं है धन, तो आप सादा पानी पिलाए, उससे चंद्रमा ग्रह मजबूत होते हैं। अगर चंद्रमा ग्रह मजबूत होते हैं तो आपका मन स्थिर रहेगा, आप हर कार्य क्षेत्र में सफलता आपको प्राप्त होगी, क्योंकि मन स्थिर है तो आदमी अपना कार्य करता है। अगर मन स्थिर नहीं है तो आदमी पढ़ाई से लेके नौकरी से लेके सब चीज़ छोड़ देता है।
तो जल का वितरण करने से बहुत लाभ होता है। आप पेड़ पौधों में भी प्रतिदिन जल चढ़ाइए, पशु पक्षियों को भी जल पिलाइए जितना आपसे हो सकता है। तो जल पिलाने से आपका भाग्य मजबूत होता है। जल ही जीवन है। तो आप अगर आपके पास कुछ और नहीं है दान करने के लिए तो जल सर्वश्रेष्ठ माना जाता है। तो आप जल पिलाइए। बहुतों के पास बहुत सारा पैसा रहता है, यानी कि धन रहता है, अंगूठी पहनी रहती है। चलो ठीक है, आपके पास धन है, आपने अंगूठी पहन रखी है, ग्रहों की अंगूठी पहनी है या आपने सोने चांदी की अंगूठी पहनी है, तो लाखों के उन्होंने रिंग पहनी रहती है, यानी कि अंगूठी पहनी रहती है। तो क्या करना है, चलो ठीक है, पैसा है आपके पास, आप पहने हो, पर दान भी करो, पुण्य करो, यही आपके साथ जाएगा। आपके साथ तुम्हारी अंगूठी नहीं जाएगी, आपके पास, आपके साथ आपका मकान नहीं जाएगा, आपका बंगला नहीं जाएगा, आपकी गाड़ी नहीं जाएगी। जाएगा तो पुण्य दान जाएगा साथ में, आपने जो कर्म कर रखे हैं उसका फल जाएगा आपके साथ। तो वही जो पुण्य आपने कर रखे आपके लिए भी अच्छा लाभ प्रदान करेगा और साथ में जो आपकी फैमिली यानी कि आपका परिवार है उनके लिए भी अच्छा लाभ प्राप्त होगा। तो ज़रूर पुण्यदान करें जितना आपसे हो सकता है। तो जल का महत्व बहुत अच्छा माना जाता है मनुष्य के लिए। और आप अगर जल पिलाते हो मनुष्यों को, पेड़ पौधों को, पशु पक्षी को, तो आपको बहुत अच्छा लाभ प्राप्त होता है। अगर यहाँ वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब ज़रूर करना। धन्यवाद।